अस्सलाम के एस सी हंड्रेड में डिटेल में डिस्कस करेंगे और आज ख़ास तौर पे इवेल्युएट करने की कोशिश करेंगे कि ये मार्केट का जो करंट मेल्टडाउन चल रहा है, ये कहाँ पे आकर रुक सकता है। कुछ फैक्ट्स की बेसिस के ऊपर देखेंगे। पहले देखते हैं लास्ट वीडियो के अंदर हमने क्या डिस्कस किया था। लास्ट वीडियो में हमने इवेल्युएट करने की कोशिश की थी कि मार्केट गिरने की वजह क्या है। जब गवर्नमेंट को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिला वीकेंड के ऊपर, स्पेशली वीडियो मैंने अपलोड की थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि मार्केट के अंदर अब जो ट्रेडर्स हैं ना, मोस्टली ट्रेडर्स हैं, वो ऑब्वियस रिएक्ट करेंगे कि आप बाइंग के लिए जाएंगे कि अब मार्केट 47,000 का बैरियर तोड़ देगी, क्योंकि अब तो मसले सारे हल हो गए हैं, गवर्नमेंट को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिल गया है। लेकिन जिस तरह से मैंने सेनेट इलेक्शन हारने के बाद और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिलने के बाद बताया था कि मार्केट कभी भी ऑब्वियस चीज़ों के ऊपर नहीं चल रही, तो कभी भी मार्केट के अंदर जाके वो काम नहीं करें जो हर बंदा कर रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर काफ़ी कुछ हमने मोमेंटम को लेके डिस्कस किया था मार्केट के। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी आपको दोबारा से बता दूं, जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस की थी मोमेंटम को लेके। जब मार्केट अपने मोमेंटम में चल रही होती है और अच्छे मार्केट के अंदर वॉल्यूम्स भी आ रहे होते हैं, ठीक है, जिस तरह आप यहाँ पे देख रहे हैं, मार्केट एक हाई बनाती है, करेक्शन लेती है, हाई बनाती है, करेक्शन लेती है, इसको basically higher high higher lows बोलते हैं। लेकिन जब मार्केट अपना मोमेंटम ब्रेक करती है, तो मोमेंटम जब ब्रेक करती है तो उसकी सबसे पहली इंडिकेशन क्या होती है कि मार्केट अपना प्रीवियस लो ब्रेक करती है। मार्केट अपना प्रीवियस लो ब्रेक करती है और नीचे से मार्केट के वॉल्यूम्स गिरना शुरू हो जाते हैं। तो ये सबसे पहली इंडिकेशन होती है कि मार्केट के अंदर मोमेंटम अब ख़त्म हो रहा है। तो जब मार्केट के अंदर मोमेंटम ख़त्म होने लग पड़े, वॉल्यूम्स ख़त्म होने लग पड़े, मार्केट अपना प्रीवियस लो ब्रेक कर दे, कोई भी प्राइस, किसी भी स्क्रिप्ट की प्राइस, तो उससे आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जिस तरह से मैंने लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया कि मार्केट के अंदर कुछ थोड़ा सा बाउंस बैक आ सकता है, जो मार्केट अपना लोअर हाई बनाएगी, लेकिन मार्केट ने लोअर हाई नहीं बनाया। जिस तरह आप यहाँ पे देख रहे हैं, मार्केट स्ट्रेट नीचे गई, उसके बाद मार्केट ने थोड़ा सा बाउंस बैक लिया, लोअर हाई बनाया और उसके बाद दोबारा से अब मार्केट नीचे की तरफ जा रही है। अभी कुछ फैक्ट्स शेयर करता हूँ मार्केट के हवाले से आपके साथ। जिस तरह से आपने लास्ट टाइम देखा था जब मार्केट की रैली चली थी और मार्केट ने 43,000 का हाई लगाया था। 43,000 का हाई लगाने के बाद मार्केट ने एक इसी तरह की स्पीडी करेक्शन ली थी, बिल्कुल उसी तरह से मार्केट अभी करेक्शन ले रही है जिस तरह से मार्केट ने लास्ट टाइम ली थी। अब ये लास्ट टाइम मार्केट ने कितनी करेक्शन ली थी वो देखते हैं। लास्ट टाइम मार्केट ने 9.30% की करेक्शन ली थी अपने टॉप से और मार्केट ने अपना बॉटम बनाया था तकरीबन 39,000 का। उसके बाद मार्केट ने इसी तरह से स्पीडी एक रिकवरी भी दी और उसके बाद मार्केट साइडवेज होगी।
ये काफ़ी दफ़ा बता चुका हूँ कि मार्केट जो है कोई भी प्राइस हो, किसी भी स्क्रिप की प्राइस हो, इंडेक्स हो, ये बिल्कुल एक स्प्रिंग की तरह होता है। इसको आप एक हद तक बेंड कर सकते हो। अगर आप तेज़ी के साथ उसको बेंड करोगे और एक हद तक उसको ला के जब छोड़ोगे तो उसके अंदर एक उछाल आएगा। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मार्केट यहाँ पे भी स्ट्रेट मार्केट ने एक करेक्शन ली थी और उसके बाद जब उछाल आया मार्केट के अंदर, बाउंस बैक आया मार्केट के अंदर, तो वो भी उतना ज़बरदस्त आया, ठीक है। और उसके बाद फिर मार्केट साइडवेज होगी। तो यहाँ पे भी इस एरिया में भी जब आप देख रहे हैं कि मार्केट करेक्शन ले रही है, तो यहाँ पे भी जब मार्केट के अंदर बाउंस बैक आएगा तो वो बाउंस बैक भी इसी तरह का ही होगा और उसके बाद फिर शायद मार्केट आप कुछ साइडवेज होती देखेंगे। यहाँ पे मार्केट ने 9.30 परसेंट की करेक्शन ली थी और यहाँ पे अभी करंटली करंट रैली के अंदर मार्केट 7.50 परसेंट की, साढ़े सात परसेंट की मार्केट करेक्शन ले चुकी है। हम अगर यही एक्सपेक्ट करें कि जो लास्ट टाइम मार्केट ने करेक्शन ली थी 9.30 परसेंट की, उतनी मार्केट अगर करेक्शन लेती है तो फिगर आएगा 42,700 का। एक और चीज़ आपको बता दूं कि जब मार्केट बुल साइकिल के अंदर होती है, जब अपना मार्केट साइकिल चेंज करती है, जिस तरह से हमारी मार्केट अभी बुल साइकिल के अंदर आ चुकी है, तो मार्केट जब परफॉर्म करती है तो परफॉर्म इसी तरह से करती है जिस तरह से आपने यहाँ पे देखा, जिस तरह से मार्केट ने स्ट्रेट परफॉर्म किया। दूसरी दफ़ा भी आपने यहाँ पे देखा कितना ज़बरदस्त स्ट्रेट मार्केट ने परफॉर्म किया। और फिर जब करेक्शंस आती हैं तो वो भी इसी तरह से एग्रेसिव करेक्शंस आती हैं। और एक जब बुल साइकिल के अंदर मार्केट होती है, अच्छा मार्केट परफॉर्म करती है, उसके बाद 10 परसेंट तक करेक्शन आना मार्केट के अंदर नॉर्मल सी बात है, कोई बड़ी बात नहीं है मार्केट के अंदर। और अभी मार्केट साढ़े सात परसेंट करेक्ट हुई है। और अगर हम यही एक्सपेक्ट करें कि मार्केट 9.30 परसेंट लास्ट टाइम की तरह करेक्शन लेगी तो वो बयालीस हज़ार सात सौ का फिगर बनता है। ये एक फिगर है। अब इसको कुछ हम दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि उस हिसाब से मार्केट क्या लगती है। अभी ये आपके सामने मैंने मूविंग एवरेज लगाई है, एक हंड्रेड डे मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज, और दूसरी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, वो भी हंड्रेड डेज़ की है। अब अगर यहाँ पे आप देखें तो लास्ट टाइम मार्केट ने इस हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को ही रिस्पेक्ट किया, इवन कि मार्केट साइडवेज होगी उसके बावजूद मार्केट ने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट किया। हालांकि जब मार्केट साइडवेज हो, वॉल्यूम्स ना हो, तो मार्केट मूविंग एवरेजेस को रिस्पेक्ट नहीं करती। लेकिन यहाँ पे आपने देखा कि हंड्रेड डे ई एम ए और hundred day M A moving average को मार्केट ने बार बार तीनों दफ़ा रिस्पेक्ट किया, जब मार्केट ने तीन दफ़ा अपना बॉटम लगाया था। और अगर करंटली भी आप देखें तो मार्केट जो क्लोज हुई है 43,700 पे, तो मार्केट हंड्रेड डे ई एम ए पे क्लोज हुई है अभी, ठीक है। और इसके अलावा एक पैटर्न भी यहाँ पे ऐड करते हैं मज़ीद अच्छा इसको समझने के लिए।
तो यहाँ पे हमने एक बुलिश चैनल बना दिया जिसके अंदर अभी मार्केट चल रही है और करंटली अगर मार्केट देखें तो इस बुलिश चैनल के बॉटम के करीब मार्केट आ चुकी है। इसको मैं अगर यहाँ पे आपको दिखाऊं तो मार्केट का जो बेसिकली ट्रेंड चला था, जो हायर हाई का ट्रेंड चला था, ये आपको एक दफ़ा मैं मेंशन कर देता हूँ। पहला पॉइंट यहाँ पे इस लेवल पे लगा था थर्टी वन थाउजेंड पे, जो मार्केट ने जहाँ से हायर हाई बेसिकली प्रॉपरली एक चैनल बना के मार्केट ने शुरू किया था। मार्केट का पहला जो पॉइंट था वो था इकतीस हज़ार पे, मार्केट ने वहाँ से एक हाई लगाया पैंतीस हज़ार का, वहाँ से मार्केट ने करेक्शन ली थर्टी थ्री थाउजेंड तक, उसके बाद मार्केट ने एक और हाई लगाया फोर्टी थ्री थाउजेंड तक, फिर मार्केट ने करेक्शन ली थर्टी नाइन थाउजेंड तक और एक और हायर हाई बनाया मार्केट ने फोर्टी सेवन थाउजेंड तक, और अभी मार्केट अपने हायर लो के करीब आ रही है दोबारा, जो कि मार्केट का फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब हायर लो है। मार्केट का हायर लो भी फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे है और मार्केट की जो हंड्रेड डे मूविंग एवरेज, जिस तरह से मार्केट ने लास्ट टाइम इसको बहुत अच्छे तरह से ऑनर किया था। तो हमने दोनों तरफ से देखा कि परसेंटेज वाइज भी देखा और पैटर्न लगा के और मूविंग एवरेज की ज़रिए भी हमने देखा। तो अभी आपको मैं एक फिगर दे रहा हूँ, फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके फोर्टी टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ये मार्केट का इम्पोर्टेंट एरिया है और मुझे उम्मीद है इसके बीच में ये मार्केट का मेल्टडाउन ये सेटल हो जाएगा। अब जो एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे देखने वाली कि अब मार्च के महीने में चार इवेंट है। एक कल सेनेट के जो चेयरमैन की सिलेक्शन है, उसके बाद डस्का का इलेक्शन, उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी जिसका एक पैनिक बना हुआ है मार्केट के अंदर कि इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है। इंटरेस्ट रेट मुझे नहीं लगता इस दफ़ा बढ़ेगा, न्यू फाइनेंशियल ईयर के अंदर मुझे लगता है बढ़ेगा जून के बाद, लेकिन उससे भी मार्केट को फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर इंटरेस्ट रेट मार्केट का आठ से नौ परसेंट भी चला जाता है, उसके बावजूद मार्केट के जो बड़े टारगेट्स हैं fifty five thousand, fifty six thousand, वो भी वो अचीवेबल हैं, इसके बावजूद कि इंटरेस्ट रेट मार्केट का साढ़े आठ से नौ परसेंट भी चला जाए। तो इंटरेस्ट रेट मॉनेटरी पॉलिसी के बाद मार्केट के अंदर जो इवेंट है मुल्क के अंदर, वो बेसिकली ये जो लॉन्ग मार्च है, तो ये तीन चार चीज़ें हैं आगे। तो मार्च का महीना आपका इसी वॉलेटिलिटी के अंदर गुजरना है। जिस तरह से आपने यहाँ पे देखा, यहाँ पे आपको मैं मेंशन कर दूँ, यहाँ पे मार्केट जिस तरह से नीचे आई और एक उसी तरह का शार्प आपको बाउंस बैक मिला, उसके बाद साइडवेज चलेगी। तो मार्केट जब भी अपना बॉटम लगा लेगी, उसके बाद एक बाउंस बैक जो उस करेक्शन का एक बेसिकली अपसाइड बाउंस बैक होगा, उसके बाद मार्केट शायद साइडवेज चली जाए। मार्केट के अंदर वॉल्यूम क्योंकि बहुत मुश्किल है कि अभी मार्च के अंदर रिवाइव हों। मार्च के अंदर हाँ, जो जिनको स्विंग ट्रेडिंग करनी आती है, जिनको इंट्राडे अच्छी ट्रेडिंग करनी आती है, उनको मार्केट बहुत अच्छे मौके देगी। जिस तरह से आज आपने देखा कि मार्केट 400 पॉइंट तक नेगेटिव गई सुबह और उसके बाद फिर मार्केट रिकवर हुई और मार्केट तकरीबन 200 पॉइंट प्लस तक गई।
और इस 600 पॉइंट की राइड के अंदर कितने सारे ऐसे स्क्रिप्ट्स थे जिन्होंने पाँच परसेंट छः परसेंट का प्रॉफिट दिया, और सिर्फ उनको जिनको अच्छी स्विंग ट्रेडिंग करनी आती है। लेकिन अगर आप इन्वेस्टर हैं तो जो मार्केट्स के इस टाइम रेट हैं, जो ब्लू चिप्स के रेट्स हैं, उनको अगर आप बाय करके मिड टर्म के लिए होल्ड करेंगे तो वो डेफिनेटली पे ऑफ करेंगे। लेकिन आप ये एक्सपेक्ट करें कि आप बाय करें और कल आपको मार्केट गेन दे दे या शाम तक गेन दे दे, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। आपकी एंट्री किस तरह से आप लेते हैं, किस बेस के ऊपर लेते हैं, वो बड़ा डिपेंड करता है। और स्विंग ट्रेडर के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ होंगी। जिस तरह से मार्केट आपने यहाँ पे देखा था ना, मार्केट तेज़ी के साथ नीचे गिरी थी, तो इस 4000 पॉइंट की करेक्शन में जो 9.30% की करेक्शन थी, इसके अंदर स्क्रिप्ट्स के रेट्स जाके देखें, उनको भी इसी तरह से मार पड़ी थी जिस तरह से अभी आप देख रहे हैं सीमेंट को मार पड़ रही है, रिफाइनरीज को मार पड़ रही है, टेक्नोलॉजी को मार पड़ रही है। तो इस करेक्शन के अंदर सभी स्क्रिप्ट्स को इसी तरह से मार पड़ी थी जिस तरह अभी करंट रैली के अंदर पड़ रही है, ठीक है। तो मैंने आपको इंडेक्स का रेट भी बता दिया कि जिसके अंदर एक्सपेक्टेड है कि ये मेल्टडाउन रुके, ठीक है। उसके बाद एक बाउंस बैक और उसके बाद अगर वॉल्यूम्स नहीं आते तो फिर मार्केट साइडवेज हो जाएगी। तो उसके बाद फिर देखेंगे कि मार्केट के अंदर क्या स्ट्रेटजी आगे होनी चाहिए। फ़िलहाल हम इन लेवल्स को फोकस करेंगे कि इसके अंदर मार्केट आपको एक अच्छा बाउंस बैक देगी इंशाल्लाह से। और स्विंग ट्रेडिंग करते रहें जहाँ पे अच्छे लेवल्स आपको नीचे मिलें किसी भी अच्छे स्क्रिप्ट के अंदर जिसके अंदर वॉल्यूम्स होते हैं, तो वहाँ पे आपको ट्रेड्स बहुत अच्छी मिलेंगी। लेकिन मार्च आपका इस वॉलेटिलिटी के अंदर ही गुजरना है, ठीक है। लेवल्स, इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको बता दिए हैं, इसके हिसाब से अगर वाइजली आप ट्रेड करेंगे तो आपको इस महीने के अंदर भी बहुत बेनिफिट होगा।